नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय की बड़ी खबर मैं आपको दे दूं कि दिल्ली में जो किसान संगठनों और केंद्र सरकार के बीच में बैठक चल रही है वो बैठक खत्म हो चुकी है और वो बैठक एक बार फिर से विफल रही है। किसान संगठनों के साथ लगातार सरकार संपर्क में थी, लगातार किसान संगठनों से कहा जा रहा था कि आप जो ये हड़ताल आपने कर रखी, जो ये आंदोलन आप कर रहे हैं, आप इसे रद्द कर दीजिए, जो संशोधन आप चाहते हैं वो आप हमें बता दीजिए। लेकिन किसान संगठनों ने पूरे तरीके से केंद्र सरकार को साफ कर दिया है कि हम किसी भी तरह के संशोधन के पक्ष में नहीं हैं और हमें केवल और केवल इन तीनों कानूनों को रद्द ही करवाना है। जब तक ये कानून रद्द नहीं होंगे तब तक हम पीछे नहीं हटेंगे। आप सभी लोगों से दोस्तों अपील, ये बड़ा अपडेट है, बड़ी खबर है, इसे साथ के साथ शेयर जरूर कर दें ताकि सभी लोगों तक ये जानकारी, ये सूचना पहुंच पाए। मैं आपको बता दूं कि लगातार किसानों के साथ सरकार की बैठक चल रही थी, आज पांचवें दौर की बैठक थी, लेकिन इस बैठक में भी कोई नतीजा नहीं निकला। सरकार अपनी बात पर अड़ी रही कि हम संशोधन करने के लिए तैयार हैं, आप हमें बताइए कि आपको क्या संशोधन करवाने हैं। लेकिन किसानों ने सीधे तौर पर साफ कर दिया कि हम यहां पर संशोधन के लिए नहीं बैठे हैं, हम बैठे हैं यहां पर इन कानूनों को रद्द करवाने के लिए। जिन किसान नेताओं से बातचीत हुई है उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि सरकार एक तरफ अपना अड़ियल रुख अपना रही है, दूसरी तरफ हमें कह रही है कि हम अपने आंदोलन को वापस ले लें। हमने सीधे तौर पर कह दिया है कि हम ये आंदोलन वापस नहीं लेंगे, हम किसी तरह के संशोधन के पक्ष में नहीं है। ये बात कृषि मंत्री जो नरेंद्र सिंह तोमर है उन्होंने भी माना कि जो कृषि कानून बनाए गए हैं उसमें काफ़ी सारी पेचीदगियां हैं, काफ़ी सारी कमियां और हम उसमें संशोधन करने के लिए तैयार हैं। लेकिन किसान संगठनों ने कहा कि ये कानून बनाया ही गलत गया, जिनके लिए ये कानून बनाया गया था जब उन्हें ये कानून चाहिए ही नहीं तो आप ये कानून हम पर ज़बरदस्ती क्यों थोपना चाहते हैं। स्थिति इतनी ज़्यादा बिगड़ गई कि इस बैठक के खत्म होने से एक घंटा पहले सभी किसान जितने भी बैठक में बैठे हुए थे, बैठक में शामिल थे, उन्होंने अपनी कुर्सियों को दो-दो फुट दूर कर लिया और कहा कि हम कोई बात नहीं करेंगे, हम मौन व्रत धर चुके हैं, क्योंकि जो सरकार है हमारा एक किस्म से टाइम वेस्ट कर रही है, सरकार हमें एक किस्म से लिंगर ऑन कर रही है, चर्चा को बार-बार करके हमारा और अपना समय खराब कर रही है, क्योंकि हमने सीधे तौर पर कह दिया कि हम किसी भी तरीके से कोई भी संशोधन नहीं चाहते, हमें बिल रद्द ही करवाना है। इसके बाद सरकार की ओर से कहा गया कि हम आपको आठ दिसंबर के लिए इनवाइट करते हैं, आठ दिसंबर को आप आइए, एक बार फिर से बातचीत करेंगे। लेकिन किसानों ने कहा कि आठ तारीख को हम नहीं आएंगे क्योंकि आठ तारीख को भारत बंद है और भारत बंद हम पूरे तरीके से करवा कर रहेंगे। इसके बाद नौ दिसंबर पर सहमति बनी है कि नौ दिसंबर को जो सरकार है और किसान है उनके बीच बैठक होगी, लेकिन इसमें एक शर्त रखी गई है। शर्त ये रखी गई है कि हम बैठक में तब आएंगे जब हमें मसौदा दिया जाएगा कि आखिर हम बैठक में क्यों आए, क्यों बैठक में किसानों को बुलाया जाए, क्या आप हमारी बात मानने के लिए तैयार हैं। जो भी यानी कि सरकार चाहती है 9 तारीख की बैठक में जो जो आपके एजेंडे हैं आप हमें पहले वो देंगे तभी हम बैठक में आएंगे। यानी किसानों ने सीधे तौर पर साफ कर दिया है कि हम अपने अपने घरों से अगर निकले हैं तो इन कृषि कानूनों को रद्द करवाने के लिए निकले हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बड़ी खबर और दे दूं कि जो किसान जितने भी संगठन है सबने पूर्ण रूप से एकता बना ली है, पूर्ण रूप से ये कह दिया है कि हम में से कोई भी अलग नहीं है, जितने किसान सड़क पर बैठे हैं वो हमारे नेता हैं या हम उसके नेता हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सभी किसान अपने अपने घरों से इन तीनों कानूनों को रद्द करवाने के लिए ही निकले हैं। ये अब तक का बड़ा अपडेट है। दिल्ली के विज्ञान भवन में मैं आपको बता दूं कि बैठक चल रही थी किसान संगठनों के बीच और सरकार के बीच। सरकार की ओर से मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और पीयूष गोयल जो कि रेल मंत्री हैं, ये दोनों मौजूद थे। लगातार भारतीय जनता पार्टी के जो तमाम आला बड़े नेता हैं, जो बड़े मंत्री हैं, चाहे वो गृह मंत्री अमित शाह हों, चाहे वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों या फिर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हों, उन सबके साथ टच में थे, लगातार उनसे बातचीत हो रही थी। यानी कि सरकार कहीं ना कहीं एक तरफ अड़ चुकी है इस बात को, यानी कि वो मानना नहीं चाहती कि जो किसान है, किसान सड़कों पर बैठे हुए हैं, चाहे लोगों को कितनी भी दिक्कत हो रही है, सरकार ने भी अपना अड़ियल रुख अपनाया हुआ है जो सरकार के लिए ठीक नहीं है। क्योंकि दोस्तों जो ये कानून बनाए गए हैं, जिनके लिए ये कानून है, वो लोग सड़कों पर हैं। सरकार उन्हें लगातार ये बताना चाहती है कि आपके फायदे के ये कानून है, लेकिन लोग उस कानून को मानने के लिए तैयार नहीं है। लोगों का कहना है, किसानों का कहना है कि जब आपके बनाए कानून हमें फायदेमंद नहीं लग रहे तो फिर आप ये कानून हमारे ऊपर थोपना क्यों चाहते हैं। तमाम जो किसान नेता हैं उन्होंने अपने हाथ में तख्तियां यस और नो की पकड़ ली थी, उन्होंने उनको जो फाइलें दी गई थी जिसमें वो कुछ लिख सकते हैं, कुछ पढ़ सकते हैं, उसमें उन्होंने सीधे तौर पर यस और नो लिखकर सामने लगा दिया और कहा कि जब तक आप हमें ये नहीं बताएंगे कि आप हमारी बात मानने के लिए तैयार हैं या नहीं, तब तक हम कोई भी बातचीत नहीं करेंगे। एक घंटे तक तमाम जो किसान हैं उन्होंने मौनव्रत धारे रखा। मौनव्रत का मतलब ये है, आप समझिए कि सरकार की कितनी ज़्यादा इंसल्ट उस समय हुई होगी जब सरकार के जो मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, जो कृषि सचिव हैं, वो लगातार उनसे बात कर रहे थे कि आप एक बार हमारी बात सुन तो लीजिए, आप एक बार, एक बार हमसे बात कर तो लीजिए, लेकिन किसानों ने सीधे तौर पर मुंह पर उंगली रख ली और किसी भी तरीके की बात करने से उन्होंने मना कर दिया। आप सभी लोगों से अपील दोस्तों, जो भी लोग इस वीडियो को, इस खबर को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ शेयर जरूर करें। किसान लगातार आज 10वां दिन है, किसान सड़क पर है, रात किस तरीके से बीत रही होगी, किस तरह से जो तमाम संगठन है वो लगातार बार बार सामने आ रहे हैं किसानों के समर्थन में, और ऐसे में जो किसान हैं लगातार किस तरह ठंड के बीच अपना दिन और रात बिता रहे हैं। सर्दियों का ये मौसम चल रहा है, लेकिन सरकार दस दिन हो चुके हैं अभी तक झुकी नहीं है। हालांकि आज सरकार का जो रुख है बताया जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा नरम था। सरकार को इस बात का अंदाज़ा हो चुका है कि जो किसान हैं वो लगातार इस बात पर अड़े हुए हैं कि हम किसी भी तरीके से मानने के मान माने बगैर घर नहीं जाएंगे, हमें तीनों कानूनों को रद्द करवाना है। लेकिन सरकार ने अपनी ओर से सीधे तौर पर यह कहा कि हम अपने तौर पर फैसला नहीं ले सकते, आपने जो मांग रखी है ये हम प्रधानमंत्री जी से और जो गृह मंत्री हैं उनसे बात करेंगे। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि क्या जो बार बार लगातार ये बातचीत हो रही है, क्या इससे कुछ फ़ायदा होगा? बात यानी कि समझने वाली ये है कि 9 दिसंबर को किसानों ने ये कहा है कि जब आप अपना एजेंडा भेजेंगे टू द पॉइंट क्या बात होनी है वो हमें लिखकर भेजेंगे, तब हम बैठक में शामिल होंगे। अब यहाँ पर से समझ कर देखिए कि जो का, किसान है वो तो सीधे तौर पर ये कह रहे हैं कि हमें तो इन कानूनों को रद्द ही करवाना है। जब वो कानूनों को रद्द ही करवाना चाहते हैं तो सवाल यहाँ पर यह है कि आखिर तीन जो एजेंडे मांगे गए हैं आखिर उसमें सरकार लिखकर क्या देगी, ये अपने आप में बड़ा और गंभीर सवाल जरूर है। आप सभी लोगों से अपील, इस वीडियो को देखें भी, इसे शेयर भी करें तो कि तमाम लोगों की नज़रें इस बात पर टिकी हुई हैं। वो चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि सरकार क्या झुकने के लिए तैयार है, और जो तमाम राजनीतिक पार्टियां लगातार किसानों को समर्थन दे रही हैं, चाहे ऑल इंडिया मोटर यूनियन हो, चाहे और मजदूर संगठन हो, वो लगातार किस तरह से किसानों के साथ खड़े हुए नजर आ रहे हैं। लगातार जो काफिला है वो बढ़ता जा रहा है। ट्रैक्टर ट्रॉलियों का आज भी जब हम कवरेज करने के लिए जीटी रोड पर निकले तो आज भी कुछ ट्रॉलियां दिल्ली की तरफ जा रही थी। यहां से आप समझ सकते हैं कि लगातार जो किसान है बढ़ते जा रहे हैं। दिल्ली को चारों पांचों तरफ से उन्होंने घेर लिया। अब सवाल यहां पर यह है कि क्या जो ये हड़ताल है ये टूटेगी? सवाल यहां पर यह है कि क्या किसान मानेंगे? सवाल यह है कि क्या सरकार झुकेगी? ये अपने आप में बड़े सवाल जरूर है। आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को, इस खबर को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ शेयर जरूर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL Karnal से आप सभी के साथ लाइव। दिल्ली के विज्ञान भवन में केंद्र सरकार और किसानों की बैठक एक बार फिर से विफल हुई है। तारीख रखी गई है नौ दिसंबर। नौ दिसंबर को आपको दिल्ली के विज्ञान भवन से लाइव कवरेज दिखाएंगे कि किस तरह से जो किसान है लगातार अपनी मांगों पर डटे हुए हैं और उस दिन क्या नतीजा निकलता है। हालांकि जो विशेषज्ञ हैं वो ये मान रहे हैं कि उस दिन फैसला निकल सकता है, 9 दिसंबर को ऐसा हो सकता है कि सरकार तीनों कानून वापस ले ले। लेकिन ये भी अपनी जगह सही रहे। मैं आपको बता दूं कि अगर 9 दिसंबर को बातचीत सिरे नहीं चढ़ती तो ये जो आंदोलन है ये काफ़ी ज़्यादा समय के लिए आगे बढ़ सकता है। आप सभी से अपील, इस वीडियो को शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान। धन्यवाद।